पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री के लोकप्रिय एक्टर fawad khan को लेकर खबरें आ रही हैं कि वो बॉलीवुड में एक बार फिर कमबैक करने वाले हैं। इन खबरों ने fawad khan के फैंस को बेताबी को और बढ़ा दिया है। हर कोई यह जानने के लिए बेताब है कि निर्माताओं ने कौन सी फिल्म ऑफर की है जिसमें fawad khan को अहम भूमिका में देखा जाएगा। दिलचस्प बात यह है कि fawad khan अब लगभग आठ सालों के बाद बॉलीवुड में अपनी धाक जमाते नजर आएंगे। बॉलीवुड में कमबैक की खबरों पर fawad khan ने भी चुप्पी तोड़ दी है। fawad khan ने बॉलीवुड कमबैक को लेकर कहा, बातें हो रही होती हैं, अगर ऐसा कुछ होगा तो मैं जरूर आपको बताऊंगा, आपके साथ शेयर करूंगा। किस तरह मैं छुपा सकता हूं। fawad khan ने अभी तक सटीक जानकारी नहीं दी है कि वो सच में बॉलीवुड की फिल्मों में काम करने जा रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो fawad khan को मेकर्स ने एक रोमांटिक मूवी ऑफर की है जिसमें वाणी कपूर को लीड रोल में देखा जाएगा। बीते दिनों आई कई रिपोर्ट्स में यह भी दावा किया गया था कि fawad khan को निर्माताओं में बॉलीवुड एक्टर कार्तिक आर्यन की भूल भुलैया तीन ऑफर की है। इस फिल्म में उन्हें एक कैमियो रोल में देखा जाएगा। हालांकि फिल्म के प्रोड्यूसर भूषण कुमार ने इन खबरों को गलत बताया। उन्होंने कहा कि fawad khan को भूल भुलैया तीन में कास्ट करने की खबरों में कोई सच्चाई नहीं है। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक करें, शेयर करें और ऐसी ही दिलचस्प जानकारी पाने के लिए हमारा चैनल फॉलो करें।